क्योंकि कहीं ना कहीं विंध्य बहुत पीछे रह गया।
लेकिन इस बार नतीजे आपको चौंकाने वाले आएँगे। कोई ऐसा बड़ा कार्य नहीं किया है राम खिलावन जी ने। बैरिस्टर साहब गुलशेर अहमद नब्बे के चुनाव में इंडिपेंडेंट लड़ गए, हम कांग्रेस के कैंडिडेट थे। रोष है ये सरकार के खिलाफ। स्वाभाविक।
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। हमारा खास कार्यक्रम 2023 विधानसभा चुनाव के दावेदार। आज हमारे साथ जो खास मेहमान हैं, पूर्व विधानसभा के उपाध्यक्ष रहे हैं, हमेशा अपनी सुचिता और सकारात्मक राजनीति के लिए विंध्य में, प्रदेश में एक अपनी अलग पहचान रखते हैं। हमारे साथ हैं डॉ.राजेन्द्र सिंह। पहले तो बहुत स्वागत करना चाहूँगा आपका।
धन्यवाद।
पूरी पार्टी में जिस तरह हाथ हाथ से हाथ जोड़ो कार्यक्रम चल रहा है और संगठनात्मक जिस तरह की किस तरह की तैयारियाँ चल रही हैं?
और इस बार तैयारी हम लोगों की पिछले तीन चार चुनावों जो हुए हैं Madhya Pradesh में उससे ज़्यादा है और संगठन को बूथ स्तर तक कमलनाथ जी ने मजबूत किया है और उसमें सबका सहयोग रहा है और इसमें सफलता भी मिली है। हम लोग बूथ के नीचे भी जा रहे हैं, उसके नीचे भी, और संगठन को बहुत मजबूत करके अब के हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
डॉक्टर साहब, पीछे पिछले चुनाव की अगर बात करें, क्योंकि कहीं ना कहीं विंध्य बहुत पीछे रह गया, कांग्रेस का जो परफॉर्मेंस था वो विंध्य में बहुत कमज़ोर रहा, उसको लेकर इस बार किस तरह की तैयारियाँ होंगी?
ये सही आप कह रहे हैं, हमारी सिर्फ छः सीटें आई थी तीस में, चौबीस भारतीय जनता पार्टी जीती। लेकिन इस बार नतीजे आपको चौंकाने वाले आएँगे और लगभग उल्टी स्थिति होगी। अब हम चौबीस पर पहुँचते हैं कि नहीं पहुँचते हैं ये समय बताएगा, लेकिन बहुत इसमें फ़र्क रहेगा। पिछली बार जो कमज़ोरी हुई, और एक ये बड़े मार्के की बात है, क्योंकि पूरे Madhya Pradesh में ऐसी स्थिति नहीं थी। ग्वालियर चंबल में हम लोगों ने बहुत अच्छा किया, मालवा भी अच्छा रहा, महाकौशल भी संतोषजनक था, विंध्य बहुत पीछे था। और यही कारण है कि हमें स्पष्ट बहुमत या 135-40 सीटें जो हम लोग उम्मीद कर रहे थे नहीं मिली। इस बार उसमें परिवर्तन आएगा। और विंध्य में पिछली बार जो कमी रह गई, ये शायद शुरू से ही एक हवा बनी थी कि विंध्य कांग्रेस के लिए बड़ा मजबूत है और ये धारणा बनी रही। तो शिवराज सिंह जी ने और भारतीय जनता पार्टी ने कुछ ज़्यादा मदद की, फंड से ज़्यादा दिए। यहाँ इतना फंड आया है पिछले चुनाव में और बेतहाशा उसका उपयोग हुआ है, तो उसने एक परिवर्तन आखिर आखिर में डाला और तब शिवराज सिंह जी की छवि अच्छी थी, लेकिन अब छवि शिवराज सिंह जी की भी ख़राब है। कमोबेश जो कांग्रेस की स्थिति होती थी 2003 में या चुनाव में मैं कहूँ या आठ में, उसी तरह की स्थिति बन गई है शिवराज सिंह जी की। अब उनके अपने छवि के कारण या उनके अपने गुडविल के कारण भारतीय जनता पार्टी को सीटें नहीं मिलेगी तो वो बहुत बड़ा नुकसान एक होने वाला है भारतीय जनता पार्टी को।
सतना की बात करें, सतना की बहुत महत्वपूर्ण सीट अमरपाटन, जहां से आपका भी क्षेत्र आता है, शिवराज के मंत्रिमंडल में भी स्थान मिला, यहाँ से सीट से स्थान मिला। विकास कार्य किस तरह हुए? अगर विकास कार्यों की बात करें, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी विकास यात्रा निकाल रही है और ये दावा किया जा रहा है कि तमाम जो विकास कार्य कार्य हुए हैं अमरपाटन में भी, तो आप क्या मानते हैं किस तरह के विकास कार्य हुए?
देखिए, ऐसा कोई उल्लेखनीय कार्य तो मुझे नहीं दिखाई देता। अब अगर किसी पंचायत में नाली भी बन गई है, पंचायत फंड से बनी है, तो उसको भी सरकार या तो मुख्यमंत्री जी से उसका लोकार्पण कराते हैं। सतना में ढेरों शिलालेख इकट्ठा कर लिए जाते हैं, वो नाली का उद्घाटन हो जाता है। या हमारे स्थानीय जो विधायक हैं मंत्री जी, वो जाकर ये करते हैं। लेकिन शासन से ऐसी कोई बड़ी योजना इनके कार्यकाल में, जब मैं विधानसभा का उपाध्यक्ष था, ये सही है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, लेकिन मैंने अपने प्रयासों से कई बड़ी योजनाएँ हम लेकर आए हैं यहाँ पर अपने प्रयास से। एक तो हमारी जो नल जल योजना है, जो घर घर पानी पहुँचना है, टैप्ड वाटर जिसे हम कहते हैं नल के माध्यम से, वो हमने ही मंजूर कराई थी। और उसके बाद हमारे यहाँ सिंचाई की कई परियोजनाएँ चल रही हैं, वो मैंने मंजूर कराई थी। एक तो रामनगर माइक्रो है, एक झिन्ना माइक्रो है, एक बहुती नहर है। ये सब जब आ जाएंगी, बरगी अलग है, बरगी तो बहुत दिन से चल रहा है सिलसिला, अठारह बीस बाईस साल हो गए हैं, लेकिन शायद अब उम्मीद करते हैं कि उसका भी काम नहर निर्माण का शुरू होगा। तो एक साल डेढ़ साल अभी टनल को और लगेंगे सलीमनाबाद में। तो ये सारे काम तो हमने मंजूर कराए थे। रामनगर में कॉलेज खोलना, ताला में कॉलेज खोलना, ये सब हमारी चीज़ें हैं। अब जो ऑनगोइंग वर्क्स रहते हैं, आगे चलकर वो कंप्लीट होते हैं, पूरे होते हैं, तो जो उस समय प्रतिनिधि होता है उसका लोकार्पण करता है। लेकिन कोई ऐसी दो तीन रोडें छोड़ दीजिए, बाकी सब प्लान की रोडें हैं, पहले से प्रस्तावित रोडें हैं, कोई ऐसा बड़ा कार्य नहीं किया है राम खिलावन जी ने।
ठीक है, अंतिम सवाल, क्योंकि जातिगत समीकरण की बात होती है, लोकतंत्र में ये माना जाता है कि जातिगत समीकरण दूर होते हैं और अपने मन से लोग जाके वोटिंग करते हैं, लेकिन क्षेत्र में ग्राउंड जीरो की अगर बात करें तो जातिगत समीकरण पूरी तरह देखे जाते हैं, क्या मानते हैं इसको लेकर?
देखिए, हाँ, कुछ इस तरह की हवा उत्तर भारत में ज़्यादा है।
कुछ दक्षिण में भी है कहीं कहीं, लेकिन अमरपाटन क्षेत्र एक एक्सेप्शनल क्षेत्र है। यहीं से अल्पसंख्यक वर्ग के एक मुस्लिम यहाँ से विधायक हुआ करते थे, गुलशेर अहमद साहब, जो कि राज्य सरकार में आ, वो एक्साइज मिनिस्टर थे, फिर उसके बाद वो स्पीकर बने Madhya Pradesh विधानसभा की, यहीं से थे वो। हम भी यहाँ से कई बार चुनाव जीते हैं, पहला चुनाव अस्सी में जीते हैं। और हमारे जहाँ जिस बिरादरी से हम आते हैं, हालांकि मैं इस पर विश्वास बिल्कुल नहीं करता हूँ, तो मेरी परवरिश दूसरे तरह से हुई, मेरी सोच दूसरी है, लेकिन हमारे समुदाय के सब बिरादरी के कहें तो साढ़े चार हज़ार मतदाता हैं। दो लाख पैंतीस चालीस हज़ार मतदाताओं में साढ़े चार हज़ार कोई मायने नहीं रखते हैं। लेकिन जब से मैं चुनाव लड़ा हूँ अस्सी से, आप मेरा रिकॉर्ड देख लीजिए, किसी हम एक दो दो चुनाव ऐसे हारे भी हैं और इसलिए भी हारे हैं, विशेष परिस्थिति बन गई। बैरिस्टर साहब गुलशेर अहमद नब्बे के चुनाव में इंडिपेंडेंट लड़ गए, हम कांग्रेस के कैंडिडेट थे, हमको उनसे बहुत ज़्यादा वोट मिले, लेकिन फिर भी अब वो हार का सामना करना पड़ा क्योंकि कांग्रेस के वोट सारे बट गए। तो हर चुनाव में आप देखेंगे कि हमारे वोट बढ़े हैं अस्सी से, कभी वोट हमारा घटा नहीं। पिछले चुनाव तक भी, जो मैं तेरह में जीता, पिछला चुनाव हार गया था, नहीं जीत पाया था, लेकिन मेरे वोट तेरह से बढ़े हैं ज़्यादा। तो ऐसा कहीं आप नहीं देखेंगे मेरे वोट घट रहे हैं। हालांकि हम उस समुदाय से आते हैं जिसके मात्र साढ़े चार हज़ार वोट है। तात्पर्य ये है कि मुझे हर समुदाय के वोट मिलते हैं, क्योंकि मैं समावेशी राजनीति करता हूँ और सबको साथ लेकर चलता हूँ। तो ऐसी कोई धारणा कहीं बनती नहीं कि कोई समुदाय मेरे खिलाफ।
2023 के परिणाम कांग्रेस के लिए किस तरह होने वाले हैं?
कांग्रेस की सरकार बनेगी Madhya Pradesh में, ये मैं आपको कह सकता हूँ। जो वातावरण मुझे दिखता है, सिर्फ सतना ज़िले में ही नहीं, जहाँ भी जाता हूँ मैं तो मुझे एक वातावरण दिखता है, आक्रोश है ये सरकार के खिलाफ। तो स्वाभाविक है एंटी इनकम्बेंसी धीरे धीरे बढ़ती है, इस चुनाव में बहुत ज़्यादा हो गई, क्योंकि अब बीस साल की सरकार हो जाएगी और शिवराज जी भी पंद्रह साल के मुख्यमंत्री हो जाएंगे लगभग, तो उनके खिलाफ भी, सरकार के खिलाफ भी, अब मुख्यमंत्री के खिलाफ, लीडर के खिलाफ भी हो, पार्टी के खिलाफ भी हो, तब तो फिर हवा बनती है।
हम्म, ठीक है। तो ये थे हमारे साथ डॉ.राजेन्द्र सिंह, पूर्व विधानसभा के अध्यक्ष रहे हैं, उपाध्यक्ष रहे हैं, जिनका सीधे तौर पे कहना है कि आने वाले विधानसभा के चुनावों में कांग्रेस की सरकार बनने वाली है। बहुत बहुत धन्यवाद।